आज हम बात करेंगे एक ऐसी चीज़ के बारे में जिसे हिंदू संस्कृति में बहुत ही पवित्र माना गया है, यानी कि दुर्वा, जिसे दूब घास भी कहा जाता है। यह घास जो आप देख रहे हैं यही है दुर्वा यानी कि दूब घास। हिंदू धर्म के अधिकतर पूजा अनुष्ठानों में दूब घास का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, कहा ऐसा जाता है कि जब धरती में हरियाली छाती है तो दूब घास को देख कर के ही मन इतना प्रसन्न हो जाता है और मन खेल उठता है। कहा ऐसा जाता है कि जो व्यक्ति सुबह सुबह नंगे पैर दूब घास पर चलता है वो बीमारियों से कोसों दूर रहता है, उसे कई तरह की समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है और इस पर गिरी ओस की बूंदें तो मानो मोती के समान चमकती हैं। दोस्तों, इसके और बहुत सारे उपाय हैं हमारे वैदिक काल से जो चले आ रहे हैं। माना जाता है कि दोस्तों, जिस व्यक्ति को मानसिक संतुलन थोड़ा स्थिति ठीक ना हो, उसका उसको अच्छा फील ना हो रहा हो, तो उसका उसके लिए कहा जाता है कि दूब घास का सिर्फ लेप बना करके अगर आप अपने पैरों में लगाते हैं तो आपको बहुत लाभ मिलता है। अगर आपको टेंशन है किसी चीज़ की तो स्ट्रेस है, उससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। दोस्तों, कहा जाता है कि जिस इंसान को सर दर्द रहता है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, सर दर्द है, तो आप एक काम कर सकते हैं, आप दूब घास का लेप बना करके उसमें थोड़ा चूना मिला करके अगर आप उसे बालों में लगाते हैं तो आपको बहुत जल्दी राहत मिलती है। और दोस्तों, अब बात करते हैं इससे इसमें पूजा का क्या रोल है। दोस्तों, कहा ऐसा जाता है कि दूब घास भगवान गणेश से जुड़ी हुई होती है। इसका प्रयोग बुधवार को किया जाता है क्योंकि जिन लोगों के ईष्ट गणेश भगवान होते हैं उन लोगों को दूब घास की कुछ पत्तियां लेकर के बुधवार के दिन गणेश जी को अगर अर्पित करते हैं तो गणेश जी उनसे प्रसन्न रहते हैं। प्राचीन काल से ही दूब घास को बहुत पवित्र माना गया है क्योंकि इसका फल बहुत ही महत्वपूर्ण होता है हमारे जीवन के लिए। मैंने आपको जैसे पहले बताया कि अगर कोई व्यक्ति नंगे पाँव दूब घास पर सवेरे सवेरे चलता है तो उसकी आँखों की रोशनी बहुत ही मजबूत रहती है, बहुत ही अच्छी रहती है।
यदि किसी व्यक्ति की आँखों में दर्द रहता है, कोई समस्या है, तो दुब घास की को निचोड़ करके उसकी टिकिया बना करके आँखों पर रुई रख के उसे बांधेगा कुछ समय के लिए, तो उसकी आँखों का दर्द अपने आप समाप्त हो जाएगा। देखिए दोस्तों, कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो कि अपनी वासना पर काबू पाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हमारे अंदर से जो अधिक से अधिक वासना है वो कम हो जाए और हम एक आनंदपूर्वक जीवन जिए। तो कहा जाता है कि उन व्यक्तियों के लिए दुब घास एक वरदान है। जो सफ़ेद दूब होती है उसकी पत्तियों का रस निकाल करके अगर सेवन करते हैं सफ़ेद दूबा का, तो उससे उन व्यक्तियों को लाभ मिलता है। ऐसे व्यक्ति जो कि अपनी वासना पर काबू करना चाहते हैं, उन व्यक्तियों के लिए यह बहुत ही लाभकारी मानी गई है। दोस्तों, कुछ लोगों को नकसीर की भी समस्या होती है, उनकी बार बार नकसीर चली जाती है। ये एक आम बीमारी है, पर कुछ लोगों को यह बहुत ज़्यादा होती है। तो जिन व्यक्तियों को नकसीर की समस्या होती है, मतलब कि नक्की छूटना, नाक से खून आना, अगर दुब घास उस समय आपको तुरंत मिल जाती है, उसकी कुछ पत्तियों का रस निकाल करके तीन चार बूंदें अगर आप नकसीर के समय पर नाक में डाल देते हैं तो रक्तस्राव तुरंत रुक जाता है और आपको नकसीर से तुरंत लाभ मिलता है। आप तुरंत ऐसा कीजिए, पर ध्यान रहे आप उस समय कीजिए जिस समय पर रक्तस्राव हो रहा हो, तो ज़्यादा अच्छा बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसे लगाने के बारे में, यह कौन से समय पर लगाई जा सकती है। तो दोस्तों, दूबा का खिलने का जो सही समय होता है वो होता है फरवरी का लास्ट, जब बसंत ऋतु आती है उस समय पर यह दूबा बहुत अच्छी खिलने लगती है। पूरी गर्मी, पूरा बरसात से लेकर के सर्दियाँ आने तक दूबा बहुत अच्छी खिली खिली रहती है। ये जो दूबा आप देख रहे हैं यह गमले में ही लगी हुई है और यह इतनी अच्छी हो गई है। अभी अप्रैल का महीना चल रहा है और आप देख सकते हैं ये कितनी हरी भरी है। आपको इसका कोई बीज लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसका सेवन करना चाहते हैं तो अगर आपके पास जगह की कमी है तो आप इसे अपने किचन गार्डन यानी कि अपने छत पर गमलों में इसे आसानी से उगा सकते हैं। आप इसकी कहीं से कुछ डंडियाँ तोड़ करके ला सकते हैं, घास तोड़ करके ला सकते हैं और अपने घर में गमले में लगा दीजिए। पर याद रहे, जगह में नमी बनी रहनी चाहिए, जिससे कि यह बहुत जल्दी ग्रो करती है और बहुत जल्दी बढ़ने लग जाती है। तो अगर आप दुआ लगाना चाहते हैं तो डायरेक्ट ला करके गमलों में लगाइए। आप एक बार लगा देंगे तो यह कभी ख़त्म नहीं होगी। ये धीरे धीरे अपने आप पूरी इतनी फैल जाएगी कि आप इसे हटाते हटाते थक जाएंगे, पर यह नहीं हटेगी। तो दोस्तों, आपको दुर्बा के बारे में जानकारी कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आपको किसी और पौधे की जानकारी चाहिए, किसी और पौधे के बारे में यदि आप पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप अभी चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा सकते हैं ताकि ऐसी ही आने वाली सभी वीडियोस आपको मिलती रहें। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।